नमस्कार, मैं हूं drniteshraj। आज हम बात करेंगे pain killers के बारे में। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करेंगे pain killers खाना, जब तक कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो pain killers जो है, इसको अगर हम ब्रॉडली बात करेंगे तो तीन भागों में बांटा जाता है इसे। पहला है Paracetamol, दूसरा है NSAIDs means non steroidal anti inflammatory drugs, और तीसरा है opioids, जिसको कि हम नारकोटिक्स भी कहते हैं। तो चलिए Paracetamol से शुरू करते हैं। Paracetamol जो है एक तरह से बोला जाए तो सबसे सेफेस्ट जो है pain killer है। इसकी दो प्रॉपर्टी है, pain killer भी है मतलब एनाल्जेसिक भी है और एंटीपायरेटिक भी है, लेकिन एंटी इंफ्लामेटरी नहीं है। मतलब ये दर्द भी कम करता है, शरीर का अगर बढ़ा हुआ तापमान है तो उसको भी ये कम करता है, लेकिन सूजन कम नहीं करता है। अगर ये तीनों प्रॉपर्टी चाहिए तो हम nsaids में देखते हैं, जो कि नेक्स्ट जो हम बात करेंगे। Paracetamol जो है बहुत ही सेफ माना जाता है, इसीलिए इसे प्रेगनेंसी में भी दिया जा सकता है, लैक्टेटिंग मदर को भी दिया जा सकता है और छोटे बच्चों में भी हम देते हैं सिरप के फॉर्म में, जैसे पी वन ट्वेंटी फाइव और जो Paracetamol जो है टू फिफ्टी, ये सब दिया जाता है। अगर 500 पे हम जनरल जो देते हैं, अगर एडल्ट dose की बात करें तो 500 मिलीग्राम पे जो है नॉर्मल ये टेम्परेचर कम करता है। जैसे जैसे थोड़ा सा हम इसका जो है मतलब पावर बढ़ाते हैं 650 या अगर हम बात करें 1000 मिलीग्राम, तो ये अच्छा pain killer की तरह जो है काम करता है और ये एक तरह से सेफ भी है pain killer. Side effects की अगर हम बात करते हैं तो side effects में जो है लीवर डैमेज जो है सबसे जो इसका ट्रबलसम side effects है, इसीलिए जो है हम इसे जो अल्कोहलिक पेशेंट्स होते हैं, क्रोनिक अल्कोहलिक डिजीज के पेशेंट्स जो हैं, या जिनका लीवर जो है ऑलरेडी डिरेंज्ड है, हेपेटाइटिस हो चुका है, ये सब जो कंडीशंस है या हेपेटाइटिस है, तो इन सब कंडीशंस में जितना हो सके हम Paracetamol अवॉइड करते हैं, क्योंकि Paracetamol एक बहुत ही फेमस नोटोरियस है, ये जो एक तरह से बोल सकते हैं कि ये लीवर डैमेज करने के लिए अगर ओवरडोज में लिया जाए तो। अगर हम Paracetamol की dose की बात करते हैं तो ये जो है सिक्स आवरली जो है इंटरवल पे आप मैक्सिमम चार बार दे सकते हैं, और मैक्सिमम अगर एडल्ट dose की बात करें तो कहीं जो है बत्तीस सौ मिलीग्राम तो कहीं पैंतीस सौ, तो मैक्सिमम जो है अप टू चार हजार मिलीग्राम तक बोला गया है। मतलब छह घंटे के अंतराल पे आप जो है वन ग्राम का अगर टैबलेट है तो आप मैक्सिमम जो है चार बार पूरे दिन में आप ले सकते हैं। कोशिश करें कि तीन हज़ार तक ही, तीन हज़ार मिलीग्राम तक ही कट ऑफ बना के रखें रेंज। छह सौ पचास का अगर टैबलेट है तो तीन बार करके या मैक्सिमम चार बार करके सिक्स आवरली इंटरवल पे आप ले सकते हैं या एट आवरली इंटरवल पे आप ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे nsaids की। nsaids का मतलब है non steroidal anti inflammatory drugs. तो इन दवाइयों में तीन प्रॉपर्टीज होती है। पहला कि ये दर्द भी कम करते हैं, दूसरा कि ये टेम्परेचर भी शरीर का अगर रेज्ड है तो टेम्परेचर भी कम करेंगे, और तीसरा कि ये सूजन भी कम करते हैं। मतलब अच्छा एनाल्जेसिक भी हैं, एंटीपायरेटिक भी हैं और एंटी इंफ्लामेटरी भी हैं ये दवाई। ये कॉमन सी दवाइयां हैं। जो मेन pain killers होता है ये इसी ग्रुप की दवाइयां होती हैं, जैसे ब्रूफेन है, कॉम्बिफ्लम है, हाइफिनेक है, जीरोडोल है, वोवरन है, जितना भी आप मार्केट में देख रहे हैं, एनाफ्लाम है, ये सब जो सब जो है ये nsaids ही होता है। ये जो pain killers हैं इनको हम ओवर द काउंटर ड्रग्स बोलते हैं, क्योंकि ये जो है विदाउट प्रिस्क्रिप्शंस भी आपको मिल जाता है, इसीलिए हम इसे ओवर द काउंटर ड्रग्स बोलते हैं, ओटीसी ड्रग्स बोलते हैं। हालांकि जो opioids ग्रुप है जो हम नेक्स्ट अभी देखेंगे वो जो है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन जो है वो दवाइयाँ नहीं मिलती हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि ये nsaids जो दवाइयाँ हैं काम कैसे करती हैं। तो nsaids दवाइयाँ जो है दो एंजाइम्स पे ये वर्क करती हैं। एक एंजाइम का नाम है वो कॉक्स वन और दूसरा है कॉक्स टू। इसी पे ये काम करती हैं, मुख्यतः इसी पे ये काम करती हैं। तो कॉक्स का फुल फॉर्म है साइक्लोऑक्सीजनेज वन और साइक्लोऑक्सीजनेज टू। कौन सी दवाइयां जो है वन पे काम करती है, कौन सी टू पे करती है, ये चार्ट मैंने दे दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, आप इसे देखें और इसे समझें। अब हम देखते हैं कि कॉक्स वन पे अगर जो दवाइयां काम करेगी तो उससे क्या-क्या फायदा होगा और क्या-क्या घाटा होगा, उसके हिसाब से आप खुद समझ जाएंगे कि कौन सी दवाइयों के क्या फायदे और नुकसान है। तो कॉक्स वन पे अगर जो दवाइयां काम करेगी तो पहले हमें देखना है कि कॉक्स वन पाथवे के थ्रू क्या-क्या बनता था। तो कॉक्स वन पाथवे के थ्रू जो है तीन चार चीजें बनती थी। पहला कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो कुछ केमिकल्स बनते थे जो कि जो है पेन मीडिएटर्स थे, पेन का जो है मैसेज, पेन का सिग्नल भेजा करते थे। तो ये जो है मीडिएटर्स जो है कम बनेंगे अगर इसको ब्लॉक कर दिया जाए तो। तो ये तो एक अच्छा बात है। लेकिन और तीन चार चीजें होती हैं इस पाथवे के थ्रू, जैसे कि हमारे जो पेट है, गैस्ट्रिक जो म्यूकोसा होता है, वहां पे बलगम का एक लेयर बन जाता है, एक म्यूकस लेयर बनता है, और वो हमारे पेट के जो लेयर है, मतलब जो इनर लेयर, उसको एसिडिटी से प्रोटेक्ट करता है। तो ये भी बना करती थी। तो अगर हम ब्लॉक कर देंगे दवा खा के तो ये चीज़ नहीं बनेगी, तो एसिडिटी का चांसेस बढ़ जाएगा। इसीलिए हम बोलते हैं कि pain killers के साथ गैस की दवाइयाँ लीजिए। नेक्स्ट है कि जो kidney में जो है ब्लड जो फ्लो है इसको भी बढ़ाता है ये इस पाथवे के थ्रू। तो अगर इस दवाइयाँ खा के, ये दवा खा के अगर हम इसको ब्लॉक करते हैं पाथवे को, तो जो है kidney में जो है ब्लड फ्लो अच्छा नहीं होगा, जिसके चलते kidney डैमेज का चांस बढ़ जाएगा। और चौथा चीज है कि प्लेटलेट्स जो है एक साथ जो है एग्रीगेट कराता था, चिपक मतलब एक साथ जो है पास में लाता था प्लेटलेट्स को। अब प्लेटलेट्स जो है हमारे एक साथ पास में जब आते हैं तो कोई भी ब्लीडिंग अगर कहीं हो रहा है तो वहां पे प्लेटलेट एक साथ आते हैं और वहां पे जो है जख्म जो है सूख जाता है या हील हो जाता है, मतलब भर जाता है, ब्लीडिंग बंद हो जाता है। लेकिन अगर इस पाथवे को अगर हम ब्लॉक कर देंगे तो प्लेटलेट्स जो है एक पास नहीं आ पाएंगे, तो ब्लीडिंग ज्यादा होगा। तो आप खुद देखिए कि अगर कॉक्स वन पाथवे को अगर हम ब्लॉक करते हैं दवा खा के, जो है जो ऐसे nsaids जो कॉक्स वन पे काम कर पे काम करते हैं, तो फायदा सिर्फ एक ही हुआ, वो कि ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो ये केमिकल है, जो पेन मीडिएटर्स है, ये कम बनेंगे और दर्द की अनुभूति कम होगी। लेकिन साथ में आप देखिए कि तीन तीन घाटा आपका हुआ, तीन तीन जो है साइड इफेक्ट भी आपको झेलना पड़ेगा। पेट में जो है आपका गैस्ट्राइटिस या अल्सर का चांसेस बढ़ जाएगा, kidney में जो है kidney डैमेज का चांसेस हो जाएगा और आप देख रहे हैं कि ब्लड काफ़ी पतला हो जाएगा और ये जो है आपका कहीं भी ब्लीडिंग होगा तो ब्लीडिंग नहीं रुकेगा। हालांकि इस चीज़ का हम यूज़ कर लेते हैं लो डोज aspirin का, जो कार्डियक पेशेंट्स हैं उनमें तो ऑलरेडी छोटे मोटे स्ट्रोक जो हुए हैं या पहले किसी को स्ट्रोक हुए हैं तो खून को पतला करने के लिए हम इस प्रोडक्ट्स का यूज़ कर लेते हैं। इस side effects को हम एक एडवांटेज के तौर पे लो डोज aspirin का यूज़ कर लेते हैं। फिर भी आप देखिए कि कितना सारा घाटा है। जब भी हम कॉक्स वन पाथवे को इनहिबिट करते हैं कॉक्स वन इनहिबिटर nsaids के द्वारा, तो एक दूसरा पाथवे, अल्टरनेट पाथवे ओपन हो जाता है और इसके थ्रू कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनते हैं, केमिकल्स बनते हैं जो हमारे जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम को जो है कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं, जो ब्रोंक्यूल्स है ये सबको कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं। और देखिए कि ये अस्थमा पेशेंट्स को और तकलीफें बढ़ जाती है, जो सीओपीडी पेशेंट्स की जो है उनको तकलीफें बढ़ जाती हैं। अब हम बात करते हैं कॉक्स टू के थ्रू। तो कॉक्स टू के थ्रू जो है दो चीज़ें मेनली जो है बनती हैं। पहला कि जो इन्फ्लामेशन होता है, सूजन जो होता है ये, और ये pain सिग्नल्स और ये pain मीडिएटर्स जो हैं ये सब बनते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन। और दूसरा बनता है इस पाथवे के थ्रू जो है कि प्लेटलेट्स को ये क्या करता है कि प्लेटलेट्स को ये दूर दूर रखता है, एक साथ जो है चिपकने नहीं देता है, तो प्लेटलेट्स को जो है दूर रखता है और खून जो है पतला बना के रखता है जनरली। तो अगर हम कॉक्स टू को ब्लॉक करते हैं तो आप खुद देखेंगे कि जो है दर्द तो कम जाएगा, क्योंकि pain मीडिएटर्स और इन्फ्लामेटरी सेल्स ये सब कम जाएंगे, इनका बनना कम हो जाएगा तो दर्द की अनुभूति कम होगी। लेकिन अगर हम बात करते हैं अगर कि प्लेटलेट्स को ये क्या करता है कि प्लेटलेट्स को ये जमने नहीं देता था, मतलब दूर दूर रखता था, ब्लड फ्लो मेंटेन रखता था, लेकिन इस पाथवे को ब्लॉक कर देने से जो है प्लेटलेट्स पास में आ जाएंगे और जो है क्लॉटिंग टेंडेंसी और साथ में जो है जमने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी, जिसके चलते हार्ट में स्ट्रोक होने का चांस, ब्रेन में स्ट्रोक होने का चांस बढ़ जाएगा। तो कौन सा pain killer किस पेशेंट को देना चाहिए, कौन सा pain killer बहुत जल्दी काम करता है, कौन सा pain killer जो है हार्ट पे कम असर पड़ता है, कौन सा pain killer जो है पेट पे कम असर पड़ता है, कौन सा pain killer जो है बहुत देर तक काम करता है। तो ये सारी जो लिस्ट है मैंने बहुत सा-, बहुत ज़्यादा मेहनत करके बहुत जर्नल से, पीडीएफ से, बुक्स से ये खोज के और मैंने ये आपके लिए दिया है। ये चार्ट आप देख लें। नेक्स्ट है कि हम कैसे pain management जो है करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए, अगर दर्द कभी भी हो रहा है और किन्हीं को भी अगर हो रहा है तो स्टार्टिंग हम करते हैं कि अगर आप मलहम लगा के कम कर सकते हैं तो मलहम लगाइए, मीन्स टॉपिकल जो है pain killer use कीजिए, लोकल pain killer use कीजिए। इससे भी नहीं कमता है तो Paracetamol का यूज कीजिए, 650 यूज कीजिए, 1000 मिलीग्राम है इसका भी आप यूज कीजिए। फिर देखिए कि इससे भी नहीं कमता है तब आप nsaids के ऊपर आइए। जब आप nsaids दे रहे हैं तो पेशेंट प्रोफाइल सोच समझ के दें, जिसको अल्सर है तो उसको कॉक्स वन वाला दवा नहीं दें, जिसको हार्ट का प्रॉब्लम है वो कॉक्स टू वाला दवा नहीं दें। और जब भी nsaids दे रहे हैं तो साथ में जो है एक गैस की दवा, ये पीपीआई जो है जरूर दें ताकि गैस्ट्राइटिस ना हो।
और एक चीज़ की जब भी देना है तो मिनिमम डोज में nsaids दीजिए और जितना कम ड्यूरेशन के लिए हो उतना कम ड्यूरेशन के लिए दीजिए। और एक चीज़ की कभी भी दो nsaids एक साथ नहीं दे दीजिए, जैसे किसी को जो है ब्रूफेन का टैबलेट भी दे दिया आपने और diclofenac का भी दे दिया, ऐसा कभी नहीं कीजिएगा। दर्द कम करने के चक्कर में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है side effects देखने को मिल जाएगा पेशेंट्स को। और अगर हम बात करते हैं तो aspirin के साथ जो है आप ibuprofen जो है टैबलेट ये कभी नहीं दीजिएगा, क्योंकि aspirin का जो असर है, जो ब्लड को थिन करके रखता है और पतला करके रखता है, ये असर जो है कमजोर कर देता है ibuprofen. तो ये दोनों एक साथ नहीं दीजिए। और जब भी खाइए ये pain killers nsaids तो हमेशा भरती पेट में, खाना खाने के बाद ही खाइए, ताकि जो है गैस्ट्रिक इफेक्ट जो है कम से कम हो। और अपनी जो है पुरानी हिस्ट्री आप जरूर बता दें अपने डॉक्टर साहब को कि मुझे जो है पहले अल्सर की प्रॉब्लम थी या लीवर का था या पहले हार्ट अटैक हुआ था, या जो इस सारी डिटेल्स आप बता दें, उसके हिसाब से जो है आपका pain killer जो है आपके डॉक्टर जो है आइडियली और जो आपके लिए सूटेबल रहेगा वो आपको दिया जाए। pain killer की अगर हम बात करें तो वो है opioids या नारकोटिक। ये बहुत एडिक्टिव pain killer है, मतलब इसकी लत हो जाती है। अगर आप रेगुलर ये लेते जा रहे हैं ये टैबलेट्स तो इसकी एक लत लग जाएगी और ऐसा लगेगा कि इस दवा के बिना आप रह ही नहीं पाएंगे। और लत क्यों लगती है? क्योंकि इन दवाइयों को खाने के बाद जो है आप काफ़ी रिलैक्स लगेगा, मतलब मेंटली भी आप काफ़ी जो है खुश हो जाएंगे और रिलैक्स हो जाएगा, और मेंटल प्लस फिजिकल डिपेंडेंस दोनों हो जाता है, शरीर आपका डिपेंड हो जाएगा उस दवा पे, इसीलिए काफ़ी एडिक्शन होता है। और इसीलिए इसके बहुत सारे जो प्रोडक्ट हैं ये जो है मार्केट से बैन कर दिए गए हैं। इसमें भी है opioid, opioids में जो है सिंथेटिक है, सेमी सिंथेटिक है और नेचुरल है। नेचुरल में मॉर्फिन कोडिन आता है और सेमी सिंथेटिक में हेरोइन आता है। और जो मेन medicine जो हम लोग यूज करते हैं pain killers की तरह वो है सिंथेटिक opioids. इसमें जो है Tramadol आते हैं, pentazocine आते हैं, pethidine आते हैं। Tramadol जो है बहुत अच्छा pain killer है, लेकिन ये जो pain killers हैं इसमें जो है ये प्रॉपर्टी जो है एंटीपायरेटिक, मतलब टेम्परेचर कम करने का प्रॉपर्टी, सूजन कम करने का प्रॉपर्टी, ये सब नहीं होता है। ये सिर्फ दर्द कम करते हैं। जो pain पाथवे होता है जो ब्रेन तक जाता है वहां पर ये कट लगा देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, ताकि दर्द जो है ब्रेन तक नहीं जाएगा तो फिर दर्द महसूस नहीं होगा। तो ऐसे ये काम करते हैं जो है opioids ग्रुप ऑफ एनाल्जेसिक्स। अब हम बात करते हैं Tramadol की। तो सिंथेटिक ग्रुप जो opioids है उसमें जो सबसे पहले जो है Tramadol जो है यूज किया जाता है। Tramadol टैबलेट्स के फॉर्म में भी आता है, इंजेक्शंस के फॉर्म में भी आता है। Tramadol की अगर हम बात करें तो इसके side effects जो हैं, ये साइड इफेक्ट जो हैं नोजिया हो सकता है, मतलब जी मिचलाना, उल्टी हो सकता है, चक्कर आ सकता है आपको, और साथ में जो है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, क्योंकि रेस्पिरेटरी डिप्रेशन और कॉन्स्टिपेशन जितने भी ओपियोइड ग्रुप के ड्रग हैं इस सबका ये side effects है। आइदर pentazocine भी आप यूज़ करें या pethidine भी यूज़ करें।
अब बात करते हैं कि Tramadol में जो है प्रॉपर्टी क्या क्या है। तो देखिए इसकी एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी है, दर्द कम करने की प्रॉपर्टी है, लेकिन टेम्परेचर कम करने की और सूजन कम करने की प्रॉपर्टी नहीं है। तो ये कब यूज किया जा सकता है? तो जिन पेशेंट्स में जो है हम देखते हैं कि उनको लॉन्ग टर्म, जैसे उनको रूमेटॉइड अर्थराइटिस है या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है या बहुत सारे जो है प्रॉब्लम जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस है, तो उनको रेगुलर अगर medicine खाने की ज़रूरत है और वो एजेड पेशेंट्स हैं, हार्ट के मरीज हैं, पेट में उनको सपोज अल्सर है, तो इन सब कंडीशंस में जो है हम लोग Tramadol देते हैं। और अगर हम Tramadol को कंबाइन कर देते हैं Paracetamol के साथ, तो इस दवा की जो है इफिकेसी जो है, पोटेंसी है, काफ़ी बढ़ जाती है और बहुत अच्छा जो है एनाल्जेसिक के तौर पर ये काम करता है। ये इंजेक्टेबल फॉर्म्स में भी आता है। और अगर जो है मतलब थोड़ा स्ट्रॉन्ग अगर हम opioids देखते हैं, अगर कि Tramadol से काम नहीं हो रहा, तो फिर हम आते हैं pentazocine के तरफ और फिर pethidine के तरफ। हालांकि ये सब जो है हॉस्पिटल्स में ही दिया जाता है, ओनली अंडर स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग, क्योंकि जो है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन करता है, हार्ट रेट भी थोड़ा लो कर देता है। और आप देखिए कि जो है कॉन्शसनेस लेवल मतलब थोड़ा सा जो है आप लगेगा कि मतलब सुस्त जैसे पड़। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक और जो है pain killer की तरह ही यूज किया जाता है, वो है एंटी स्पाज्मोडिक pain killers. जैसे कि अगर आप कहीं भी पेट के अंदर जो है मरोड़ के, मचोड़ के जो दर्द होता है, या गॉल ब्लैडर का दर्द जो है, गॉल ब्लैडर स्टोन का अगर दर्द है, या kidney में स्टोन है तो मरोड़ के जो दर्द हो रहा है, या मेंस्ट्रुअल pain है, तो इन सब कंडीशंस में जो है हम इसे यूज करते हैं, जो कि एंटी जिसको बोलते हैं कि स्पाज्मोडिक ड्रग्स है, मतलब ये मसल के जो कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं, जो ऐंठन है, इसको जो है कम कर देते हैं और दर्द में रिलीफ मिलता है। एग्जाम्पल है जैसे कि डाइसाइक्लोमीन होता है और साथ में देखिए कि ड्रोटावेरिन भी होता है। डाइसाइक्लोमीन जो है डिकोलिक नाम से आता है, उसमें एक और चीज़ मिलाया रहता है, और साथ में जो है ड्रोटिन डीएस नाम से भी एक ड्रोटावेरिन होता है, ये सब आता है। और ये सब जो है कॉम्बिनेशन nsaids के साथ भी आता है, जैसे जीरोडोल स्पास। तो आप देखिए कि जीरोडोल स्पास है तो aceclofenac भी होगा और साथ में जो है ड्रोटावेरिन भी होगा, तो दर्द भी कम होगा और ये मचोड़ के जो हो रहा था, ये जो कॉन्ट्रैक्शन मसल्स का, ये भी कम होगा, तो काफ़ी रिलीफ मिलता है, खासकर मेंस्ट्रुअल pain में, बिलियरी कोलिक में, रीनल कोलिक में, पेट के अंदर जो इंटेस्टिनल अगर क्रैम्प्स जैसा हो रहा है उस कंडीशंस में भी ये काफ़ी अच्छा काम करते हैं। तो ये भी एक तरह से pain killers के तौर पे यूज़ किया जा सकता है। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much for watching. Thanks.